नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel G S by Neeraj sir में। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करता हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनी तैयारी में व्यस्त होंगे। बेटा, प्राविधिक कला से संबंधित ये उनतीसवां लेक्चर है। इससे पहले अट्ठाईस लेक्चर हो चुके हैं। अगर आप लोग उन्हें नहीं देखे हैं तो उन्हें देख सकते हैं, अपनी तैयारी मजबूत कर सकते हैं। सेक्शन सी हम लोग देख रहे हैं और सेक्शन सी से सोलह नंबर का एक ही प्रश्न पूछा जाता है, चाहे वो क्षेत्रफल से पूछ ले या फिर दीर्घवृत्त से पूछ ले या फिर परवलय से पूछ ले या फिर अति परवलय से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ये चारों आपके सिलेबस में हैं और इनसे क्वेश्चंस बनते हैं। सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चंस बने हैं वो क्षेत्रफल से ही बने हैं और बार बार क्वेश्चंस रिपीट हुए हैं। क्वेश्चंस देखते हैं तो सेक्शन जो सी है उसका हमने देखा था कल ये क्वेश्चंस, इसमें एक पार्ट रह गया था रचना। बेटा रचना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप क्वेश्चंस तो सॉल्व कर लेते हैं लेकिन किस मेथड से आपने सॉल्व किया है ये आप रचना विधि में ही लिख पाते हैं। तो रचना आपको अवश्य लिखनी है। रचना विधि किस क्रम में आपने बनाया है। जैसे ये कल एक क्वेश्चंस था कि एक आयत बनाओ जो क्षेत्रफल में त्रिभुज का खा गा का दोगुना हो, जिसका आधार पाँच और भुजाएं तीन चार हों। तो इस टाइप से एक जो है त्रिभुज पहले हमने बनाया ए बी सी, उसके बाद कहा जा रहा है इसे हम रेक्टेंगल बना दें, यानी सी के बाद डी और ई भी हो जाए तो ये रेक्टेंगल बन जाएगा। तो इसे हमें बनाना था, कैसे हम बनाएंगे इस पे हमें चर्चा करनी थी। तो बेटा ये हमने बनाने के लिए पहले ही बताया था, ये ट्रिपलेट मेथड पे काम कर रहा है। आपकी ये वाली जो भुजा है ये पाँच है, मान लो ये चार है, ये तीन है। तो आप कैसे बनाएंगे? तो सबसे पहले आप या तो चांदा से बनाएंगे या फिर प्रकार लेंगे। प्रकार में अगर आप बराबर दूरी मारते हैं बढ़िया है, यहाँ पे सेंटर पे रखिए और प्रकार में ऐसे आप जो है एक चांप लगाइए। चांप लगाने के बाद बराबर दूरी में एक समान कोई दूरी आप फिक्स कर लीजिए, उससे इस वाले पॉइंट पे रखेंगे और यहाँ से फिर इधर चांप लगाएंगे, then अगला चाप आप आगे लगाएंगे। फिर इस वाले पॉइंट पे आप रखेंगे और अगला चाप आपको इस साइड में लगाना है और इस वाले पॉइंट पे रखेंगे, अगला चाप इस टाइप से लगाना है। तो इस टाइप से जब आप लगाएंगे तब आपको ये वाला जो पॉइंट बनेगा एकदम सीधी रेखा में हो जाएगा। फिर ऐसा काम यहाँ भी करना है, एक चाप यहाँ लगा लेना है, उसके बाद इस वाले पॉइंट पे रखेंगे, इस वाले पॉइंट पे, और बराबर दूरी से आप एक चाप इस पे लगाएंगे। Then इस वाले पॉइंट पे रखेंगे, अगला चाप आप प्रकार से यहाँ पे लगा लेंगे। Then अगला चाप आप यहाँ पे रखिए प्रकार की जो नोक है, और पेंसिल से अगला चाप इस साइड में लगाइए। Then यहाँ पे आप प्रकार की नोक रखिए और अगला चाप इस साइड में लगाइए। जहाँ पे ये बिंदु कटते हैं वहाँ पे आप सीधे ऐसे मिला देंगे। Then जो ये वाला सिरा है इसी के समानांतर एक रेखा आपको खींच देनी है जो इसके समानांतर हो। तो जब इसके समानांतर आप रेखा खींच देंगे तब जो एरिया कंप्लीट होगा, जैसे ये वाला जो एरिया निकल के आया, मान लो ये त्रिभुज है और इसका एरिया 24 है, तो इसका एरिया और इसका एरिया जो मिला के होगा, ये दोनों मिला के भी 24 होंगे, यानी a plus B भी 24 के इक्वल ही होगा, तभी ट्वाइस हो पाएगा, तभी रेक्टेंगल आप बना पाएंगे। ठीक है, तो इस टाइप से आपने जो जो किया है वही आपको लिखना है। रचना में साफ साफ लिखा गया है, का से होते हुए खा के एक समानांतर रेखा खींची, चाछा को खींचा, गा पे चा का लंब खींचा, उसके बाद खा चा की ओर गया और गा चा की ओर खींचा, उसके बाद चाछा जाझा अभीष्ट आयत होगा। बेटा ये भाषा आपको हो सकता समझने में ना आए, तो अगर ये समझ में ना आती है तो आप ए बी सी डी पे प्रैक्टिस कर सकते हैं। जैसे ये का कह रहा है, इसे आप ये मान लें, इसे बी मान लें, इसे सी मान लें। उसके बाद ए बी सी तो आपका त्रिभुज हो गया, ए बी सी आपका त्रिभुज हो गया। अब काम क्या करना है, जो आपका बी कोण है इस पे एक चाप मारना है। उसके बाद आप प्रकार में कोई एक नियत दूरी रखिए, कोई ज़रूरी नहीं है कितना हमें रखना है, कोई भी आप नियत दूरी रख लीजिए। इस पे चाप लगाइए, देन अगला चाप लगाइए, दो चाप हो गए। अब प्रकार की नोक यहाँ पे रखिए और अगला चाप इस साइड में लगाइए, अगला चाप इस साइड में लगाइए। अब जो आप काटे हैं, ये वाला जो कट पॉइंट है, इसे यहाँ पे मिला देना है स्टार्टिंग पॉइंट पे, त्रिभुज के कॉर्नर पे। यही काम इस पे भी कर लेना है। उसके बाद जो त्रिभुज का ये वाला सिरा है, ऊपरी सिरा है, उसी के समानांतर उसको छूती हुई एक रेखा खींच देनी है। बाद में जो ये फिगर ड्रा होगा यही आपका अभीष्ट आयत होगा। समझ में आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बी, दूसरा क्वेश्चन कहा जा रहा है, चतुर्भुज पे क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन पढ़ने में थोड़ा लेंदी लग रहा है क्योंकि का खा गा घा में बताया गया है। चतुर्भुज का खा गा घा के क्षेत्रफल के बराबर एक त्रिभुज की रचना करो। क्वेश्चन सेम उल्टा है। पहला क्वेश्चन हमने सॉल्व किया कि एक त्रिभुज था, उसका दोगुना जो है क्षेत्रफल का एक हमें रेक्टेंगल यानी आयत बना देना है। अब यहाँ कहा किया गया है कि एक चतुर्भुज है, उसी के बराबर एक त्रिभुज की रचना करनी है। बेटा बहुत ही आसान है, कुछ नहीं करना है। चतुर्भुज का खा गा घा के क्षेत्रफल को मिलाओ, ठीक है। तो काखा गाघा आपने मान लो इस टाइप से कोई चतुर्भुज बना ही दिया, ठीक है। क ख ग घ, ये आपका चतुर्भुज है। इसका एरिया मान लो 48 है और 48 के बराबर हमें एरिया में एक त्रिभुज बना देना है। कहने का मतलब यही है कि जो ये फिगर है का खा गा घा, इसी के इक्वल एरिया में यानी इक्वल क्षेत्रफल में हमें एक त्रिभुज का निर्माण कर देना है। अब आप कैसे करेंगे, तो इसके लिए कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट इधर जाएगा, कुछ एक्स्ट्रा इस साइड में जाएगा। तो ये वाला जो एरिया है इसी के समान एरिया आपने इस साइड में ले लिया और ये अब त्रिभुज बन गया। तो इस टाइप से आप बना सकते हैं। आइए समझते हैं। जब आप ढंग से समझने का प्रयास करेंगे तभी संभव हो पाएगा। आप त्रिभुज देख रहे हैं, का खा गा घा है और का खा गा घा में नामकरण तो किया ही गया है।
जो ये वाला बेटा एरिया है, ये वाला, इसी एरिया के समान इस साइड में एरिया लिया गया है, समान एरिया में ले लिया गया है, बस ये त्रिभुज समान क्षेत्रफल में हो गया, चतुर्भुज के बराबर ही त्रिभुज की रचना हो गई। अब कैसे होगी, तो यहाँ पे समानांतर रेखाओं का ही कमाल है, सब कुछ समानांतर रेखाओं का ही कमाल है। जैसे का ख गा घा है, तो का से गा तक एक हमने रेखा खींच ली, मिला दी एक रेखा, और जो का से गा तक हमने मिलाई इसी के समानांतर रेखा गा बिंदु से मिलाई। जो गा बिंदु था मेरा, वहाँ से जो का खा का और गा है, कागा वाली समानांतर रेखा गा बिंदु से होते हुए एक खींच दी हमने। जो रेखा हमने खींची, जो फिर बेस पॉइंट है मेरा खा और गा, खा और गा की रेखा को हमने आगे बढ़ा दिया, खा और गा की रेखा को हमने आगे बढ़ा दिया। नेट अगला काम हमें क्या करना है, जो का पॉइंट है, जो का पॉइंट है, यहाँ से जो आगे हमने रेखा बढ़ाई है, जो कि खा और गा है, इसे जब हमने आगे बढ़ाया और फिर का से हमने एक जब रेखा खींची इसके समानांतर, तो वो बिंदु चा पे जाके मिली, और ये चा पे जाके मिली, चा पे मिली है, लेकिन जो पहले चतुर्भुज था का खा गा घा, तो आप ये देख रहे थे ये रेखा गई थी, तो जो ये वाला पार्ट है, जो ये वाला पोजीशन है, यही तो एक्स्ट्रा बढ़ा है, तो इसका क्षेत्रफल अगर चार है तो जो ये वाला पार्ट छूट गया है चतुर्भुज का, इसका भी क्षेत्रफल चार ही होगा। कहने का मतलब यही है, तभी जाके ये समान क्षेत्रफल में चतुर्भुज से त्रिभुज की रचना हो पाएगी। यही हमें रचना विधि में लिख देनी है कि सबसे पहले का खा गा घा नाम का एक चतुर्भुज था, ठीक है, का खा गा घा नाम का एक चतुर्भुज था। उसके बाद हमने किया क्या, का से गा तक एक रेखा खींची, का से गा तक एक रेखा हमने मिला दी, वो लिख देना है का से गा तक एक रेखा खींची। उसके बाद का से गा तक एक रेखा खींचने के बाद जो खा और गा वाली रेखा है इसे और आगे बढ़ाया। तो इसे और आगे बढ़ाने के लिए सेम भाषा में आप लिख सकते हैं कि जो गा ओ खा और गा की रेखा है उसको मैंने थोड़ा आगे बढ़ाया, कुछ बिंदु तक आगे बढ़ाया या चार बिंदु तक आगे बढ़ाया, नामकरण आप कर सकते हैं खुद से। उसके बाद काम क्या करना है, जो का और गा वाली रेखा है इसके समानांतर रेखा हमने खींची, जो घा वाला पॉइंट था यहाँ से, तो घा वाले पॉइंट से इसके समानांतर जब आप रेखा खींचेंगे तो वो जो खा और गा वाली बिंदु है उस पर कहीं ना कहीं कट करेगी। जहाँ पे वो कट करती है उस बिंदु को हमने चा मान लिया, उस बिंदु को हमने चा मान लिया। अब जो फाइनली हमारा त्रिभुज बन के तैयार होगा वो का, खा और चा, और जो का खा चा है, का खा और चा है, ये त्रिभुज है, इसका जो एरिया होगा वो इक्वल होगा चतुर्भुज क, ख, ग और घ के, तो इसके इक्वल होगा। यानी त्रिभुज का खा चा का एरिया चतुर्भुज का खा गा घा से इक्वल ही होगा। उम्मीद करता हूं आप लोग समझ गए होंगे। अब रचना विधि आप उसी मेथड में लिख सकते हैं, जो जो आपने काम किया है वही वही रचना विधि में लिख देनी है। सोलह नंबर आपका पक्का हो जाएगा, कोई संशय वाली बात नहीं है, बहुत ही नॉर्मल क्वेश्चन है। जो पहला क्वेश्चन था आयत से क्षेत्रफल था, उसका एरिया जो है त्रिभुज के बराबर बनाना था, या त्रिभुज का एरिया था उसे क्षेत्रफल के बराबर आयत के बराबर बनाना था। सेम वही क्वेश्चंस यहाँ भी है। यहाँ चतुर्भुज दिया गया है, त्रिभुज बना देना है, और वहाँ दिया गया था त्रिभुज था और उसे आयत में कन्वर्ट कर देना है, केवल एरिया समान रखना है। बेटा क्षेत्रफल पे सबसे अधिक बार क्वेश्चंस पूछा गया है, उम्मीद करता हूँ आप लोग समझ गए होंगे और क्षेत्रफल वाले क्वेश्चन सॉल्व कर लिए होंगे। दूसरा क्वेश्चन था, इंपॉर्टेंट था, दोनों की प्रैक्टिस आप चार चार बार जब कर लेंगे घर पे आराम से सब कुछ समझ में आ जाएगा, कोई बहुत टफ नहीं है। तो अगर चैनल पे पहली बार जुड़ रहे हैं, चैनल को निश्चित रूप से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिले और आप चैनल का भरपूर लाभ ले सकें। मिलते हैं नेक्स्ट सेगमेंट में, तब तक के लिए जय हिंद।